Hello students, welcome to Agri Shiksha. Agri Shiksha के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक आपके कमेंट सेक्शन का जवाब। मतलब आपने कमेंट किया था कि छत्तीसगढ़ की जो भौगोलिक स्थिति है, जियोग्राफिकल कंडीशन, कृषि क्षेत्रफल, सिंचित क्षेत्रफल, फसल सघनता, वार्षिक वर्षा, बरानी क्षेत्रफल, कृषि जलवायु जोन, इसके बारे में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं। तो जल्दी से जल्दी आप वीडियोस को लाइक कीजिए और फटाक से शेयर कीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। छत्तीसगढ़ की भौगोलिक स्थिति मतलब कितना एरिया है छत्तीसगढ़ में जो खेती के लिए तो है वो अलग है, लेकिन भौगोलिक क्षेत्रफल टोटल एरिया, तो टोटल एरिया यहाँ पर 13.7 ये MS लिखा है वो मिलियन हेक्टेयर है। और जो शुद्ध कृषि क्षेत्रफल है जिसमें हम कल्टीवेशन करते हैं वो 4.83 मिलियन हेक्टेयर है। मतलब ओनली अगर इसमें माइनस करके देखें भौगोलिक क्षेत्रफल में तो हम 4 मतलब 9 के आसपास जो मिलियन हेक्टेयर है उस ज़मीन का उपयोग हम किसी दूसरे कार्य के लिए करते हैं। छत्तीसगढ़ की भौगोलिक स्थिति में जो शुद्ध सिंचित क्षेत्रफल, शुद्ध सिंचित क्षेत्रफल 1.33 मिलियन हेक्टेयर एरिया है, जिसमें आप शुद्ध मात्रा में मतलब देखें तो वहाँ पर सिंचाई के कुछ कुछ साधन है, बोरवेल है, हेडपम्प है, उपस्थित है। यहाँ की जो फसल सघनता है वो 134% है। छत्तीसगढ़ के बारे में हम बात कर रहे हैं। आपके लिए क्विज है, कमेंट बॉक्स पर कमेंट कीजिएगा। नोट कीजिए कि जो भारत की फसल सघनता है वो कितनी प्रतिशत है प्रेजेंट में, वर्तमान में। छत्तीसगढ़ की भौगोलिक स्थिति में जो यहाँ की वार्षिक वर्षा है, वार्षिक वर्षा मतलब टोटल 1 ईयर में कितने mm है वो वर्षा होती है। एक वर्षा मापने का यंत्र आता है जिसको क्या बोलते हैं, रेन गेज। तो रेन गेज से जब अपन मापे कितनी वर्षा होती है तो यहाँ 1290 से 1390 mm मिलीमीटर वर्षा सालाना होती है। बरानी क्षेत्रफल मतलब ऐसी जगह होती, बरानी क्षेत्र मतलब समझ सकते हैं कि जहाँ पर ओनली कल्टीवेशन रेन मतलब वर्षा पर निर्भर रहते हैं और ओनली कोई दूसरा सिंचाई के साधन उपलब्ध नहीं है, तो वो एरिया 75% है। कृषि जलवायु जोन के बारे में बात करें तो आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पर 3 कृषि जलवायु जोन हैं। एक आप देख सकते हैं एरिया के बारे में, ऊपरी हिस्सा, मध्यम हिस्सा और निचले वाले हिस्सा। यहाँ पर 3 जलवायु जोन हैं।
आपको बस इतना ही याद रखना है कि यहाँ कृषि जलवायु जोन कितना है, तो ओनली 3 जलवायु जोन है। तो आपको किसी भी प्रकार का डाउट है आप कमेंट बॉक्स पर कमेंट कीजिए, यूट्यूब वीडियोस को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.